जब भी हम भारत के विकसित होने का जिक्र करते हैं तो हम देखते हैं कि क्या कुछ बदलाव हुआ है भारत में, और पिछले 50 साल में कह सकते हैं और खास तौर पर पिछले 10 सालों में काफी कुछ बदला है। शिवाजी, आपसे सबसे पहला मेरा सवाल होगा, वेंकटेश्वरा में और जब आप इसे लेकर के आए तो आपके जहन में क्या था, क्या सोचा, कैसे इसको आगे बढ़ाना है और क्या वो थॉट प्रोसेस था?
Venkateshwara cooperative power and agro processing limited ये कोऑपरेटिव संस्था है और ये कोऑपरेटिव, ये कोऑपरेशन से काम करना चाहिए क्योंकि महाराष्ट्र में काफ़ी बड़े लेवल पे कोऑपरेटिव में काम हुआ है और हो रहा है। तो ये पहले बार हमने जवान और किसान के प्रति सोच के ये एक ग्रुप फार्मिंग करने का निर्णय लिया और मेंबर्स जोड़ना चालू कर दिया इस कोऑपरेटिव के अंदर। आज लगभग एक लाख मेंबर हो चुके हैं और इन फार्मर लोगों को एक आधुनिक खेती कैसे करनी है, खेती से लगत दुय्यम व्यवसाय कैसे करने हैं, ये पूरा का पूरा कार्य ये निवृत्त जवान लोगों ने हाथी लिया है। क्योंकि ये जो निवृत्त जवान जितने भी रिटायरमेंट होके आते हैं तो इनको जॉब नहीं मिलता है क्योंकि उनके पास इतना तजुर्बा होता है, फिर भी जॉब नहीं मिलने के वजह से फिर हमने निर्णय ले लिया कि हम अपना तजुर्बा यूज करना चाहिए, तो ये फार्मिंग के अंदर क्यों ना करें, क्योंकि हम देश सेवा करके आए हैं।
जी
तो इसीलिए हमने ये जो ग्रुप बनाया पूरा एक आर्मी पर्सन लोगों का है, नियर अबाउट 75,000 मेंबर निवृत्त जवान हैं और दो स्टेट में कार्य कर रहे हैं, महाराष्ट्र और कर्नाटका। और आज की डेट पे ये जितना भी कोऑपरेटिव के अंदर ये जो हमने मालेगांव अजंग वडेल यहाँ पे 528 एकड़ खेती लिया है, वो पूरा ऑर्गेनिक कर रहे हैं, जहाँ पे डेढ़ हजार से ऊपर गिर गए हैं।
जी
तो जो व्यवसाय जो चालू किया है वो निवृत्त जवान लोगों ने पहले तो ग्रुप के माध्यम से जैसे गोबर से इको फ्रेंडली नेचुरल पेंट बनाना चालू कर दिया है, और गोबर से पंचगव्य अगरबत्ती बनाना चालू कर दिया है, गोबर से सीएनजी बनाया है, वर्मी कंपोस्ट बनाया है।
जी
तो ये पूरा हम ऑर्गेनिक खेती कर रहे हैं अभी।
जी, तो जैविक खेती के बारे में चूंकि जिक्र भी होता रहा है हमेशा, तो उसको बढ़ावा देने की दृष्टि से आप क्या कर रहे हैं?
बिल्कुल। जैविक खेती तो इसलिए करना चाहिए क्योंकि आज के डेट पे ये रासायनिक खेती के वजह से जो जमीन का जो पीएच कम होते जा रहा है, बंजर बनती जा रही है और जो आप कैंसर जैसी बीमारियां हैं, तो इस देश के अंदर स्वस्थ खाना नहीं मिलेगा तो कितना भी हम ज़्यादा पैसा कमाएंगे और सेहत के लिए अच्छा नहीं होगा तो कोई मतलब नहीं है।
बिल्कुल।
तो इसीलिए हमने ये जैविक खेती की तरफ ज़्यादा प्रावधान दिया है और ये पूरे देश के अंदर ये जवानों के माध्यम से हम कैसे खेती का बढ़ावा करें, इसलिए हम ये पूरा कार्य हाथ में लिया है।
अगला सवाल पवन जी आपसे है, आ, क्योंकि नौकरी से इसकी आपने शुरुआत की, आपने अपने सफर की शुरुआत और फिर फाउंडर आप बने, तो ये सफर कैसा रहा और जो युवा पीढ़ी है उनको क्या संदेश आप देंगे?
अ, विकसित भारत के तहत जो ये स्टार्टअप मिल रहा है अभी, आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो स्टार्टअप इंडिया और मेक इन इंडिया का जो नारा दिया, उसके अंदर युवा वर्ग के लिए एक चीज़ अच्छी आई है कि एक नौकरी करने वाले व्यक्ति को भी अपनी कंपनी खोलने का जो सपना था उसको पूरा करने में मदद मिल रही है। तो हम लोगों ने भी Real Estate में मार्केटिंग कंपनी के रूप में हमारा काम स्टार्ट करा और आज हम इंदौर में एक ऐसे मुकाम पे हैं सिर्फ आठ से दस महीनों के अंदर कि जहां पर हम विकसित भारत में जो Real Estate का नाम होना चाहिए उसको हम आगे लाने का प्रयास कर रहे हैं।
Real Estate का जब भी जिक्र होता है, हर किसी का सपना होता है कि एक घर तो होना ही चाहिए। तो इंदौर में आप इसे कैसे बढ़ा रहे हैं और आगे आपकी क्या प्लान्स है?
अ, हमारी थीम लाइन ही है कि आपका घर हमारी जवाबदारी, ये इसी थीम लाइन में हम काम कर रहे हैं। और इंदौर इस वक्त भारत की, पूरे भारत का सबसे साफ सुथरा शहर माना जाता है। तो वहाँ पर जो एक घर का सपना पूरा करने में देवांश धरा प्राइवेट लिमिटेड हर संभव प्रयास कर रहा है। नीचे तबके से लेकर जो एक हाई सोसाइटी मेंटेन करते हैं उनको बंगलो देना और जो नीचे के तबके के लोग हैं उनको एक रो हाउस मिल जाए, तो इस पे हम लोग लोन से लेकर सारी फैसिलिटीज को एक सिंपल और स्मूथ तरीके से हम लोग उसको प्रवाह करते हैं, जिसमें ट्रांसपेरेंसी should be there वाला हम लोगों ने नारा दे रखा है कि जितनी ट्रांसपेरेंसी कस्टमर और कंपनी के बीच में होगी उतना ही उसको मकान लेना या उसका घर का सपना पूरा करने में उनको आसानी होगी।
और दिल भी होता है फिर, क्योंकि आपको थोड़ा ईज, आप you get at ease कहीं ना कहीं।
जी।
मुकेश जी, अगला सवाल आपसे है। आपका जो पैतृक व्यवसाय है वो लोहे का रहा, लेकिन Real Estate में आपने कदम रखा, अ, कोई खास वजह इसकी?
जी ठीक। सबसे पहले मैं धन्यवाद करना चाहूँगा bharat 24 चैनल का, जिन्होंने हमें इस मंच के लिए आमंत्रित किया। हमारे अतुल वर्मा जी जो मध्य प्रदेश देखते हैं, उनसे मेरा संपर्क हुआ। जब उन्होंने मुझे बताया कि इस तरह हम कार्यक्रम आयोजित करते हैं तो मैंने उनसे मात्र एक सेकंड के अंदर हाँ कर दी थी।
जी,
अतुल जी भी यहाँ खड़े हुए हैं, बड़ा अच्छा इनका व्यवहार है और बहुत अच्छी मार्केटिंग भी देखते हैं। अब आपका सवाल ये है कि Real Estate क्षेत्र में मैं कैसे आया।
जी,
हर किसी का सपना होता है बड़ा आदमी बनने का। शायद इस दुनिया में कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जो यह सपना नहीं देखता होगा, और हर आदमी को अधिकार है यह सपना देखने का, और इस सपने को पूरा करने का भी उसको अधिकार है। ऐसा ही मेरा सपना था। मैं मध्य प्रदेश के मुरैना जिले में मुरैना शहर में रहता था और मेरा लोहे का और लकड़ी का कारोबार था, पर मेरा सपना था कि मुझे यहाँ तक सीमित नहीं होना है, मुझे अपने बच्चों को एक हाई एजुकेशन और एक बड़े शहर में ले आना, ले जाना है। बस मैंने वो सपना देखा, उन सपनों ने मेरी नींद हराम कर दी और मैंने रात दिन मेहनत की। और आज मेहनत का ये परिणाम है कि भोपाल जैसे शहर, मध्य प्रदेश की राजधानी में Shri Sheetal group, Sheetalnath builders private limited मेरी कंपनी का नाम है। मैं लगभग पाँच हजार मकान बनाकर अभी तक बेच चुका हूं।
जी, क्या बात है।
और मैंने सबसे ज्यादा उस तबके के लिए मकान बनाए हैं जो एक हर आदमी का सपना होता है, घर हो मेरा अपना। अस्सी परसेंट जनता मात्र तीन लाख से लेके पंद्रह बीस लाख तक का मकान चाहती है और मैंने और मेरी कंपनी ने सिर्फ उसी विजन पे काम किया कि तीन लाख रुप-, तीन लाख निन्यानवे हजार रुपए का मैंने वन बी एच के फ्लैट सबसे पहले बनाया। लोग सोचते रह गए, पूरे भोपाल शहर के अंदर बड़े से बड़े बिल्डर ने आज तक यह नहीं सोचा होगा कि हम इतना छोटा, इतनी कम कीमत का एक वन बी एच के घर दें।
जी, हम्म,
मैंने दिया और आज भी वो लोग बहुत अच्छे से रह रहे हैं और उन वन बी एच के की कीमत आज कम से कम तीन गुनी हो गई होगी, तो यानी कि उनकी कीमत भी बढ़ी और उनका घर भी मिला।
बिल्कुल,
तो अब मेरी कंपनी लगभग पंद्रह से बीस कॉलोनी हम लोग डेवलप कर चुके हैं और अभी मेरे एक नया प्रोजेक्ट आने वाला है, शीतल लाइफ स्टाइल।
हम्म, जी,
लगभग मेरे दो पार्टनर भी बैठे हैं उस प्रोजेक्ट में, हम लोग काम कर रहे हैं। पचास साठ लाख रुपए में हम एक लग्जरी घर दे रहे हैं और वो घर जाके हमारा सवा करोड़ रुपए तक का एंड होता है। ये मतलब हमारा एक थोड़ा ड्रीम प्रोजेक्ट है। इससे पहले अभी तक हमने तीन लाख, चार लाख, पांच लाख, दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख, पच्चीस लाख पे एंड कर दिया।
जी, हम्म,
इस प्रोजेक्ट में हम लगभग लगभग एक सौ अस्सी बंगले बनाने जा रहे हैं भोपाल शहर के अंदर। बहुत ही शानदार है।
जी,
और अब तो चूंकि मेरी एज हो गई पचपन, जब मैं काम करता था अट्ठानवे में इस लाइन में आया था, अब मेरा बेटा आ गया है, तो लगभग लगभग अस्सी परसेंट बिजनेस मेरे बेटे ने मुझसे छीन लिया है।
हम्म,
बल्कि मुझे बड़ी खुशी होती है कि उसने मेरा मुझसे बिजनेस छीन लिया और मुझे एक आज़ाद कर दिया है, जो कि हर बाप का सपना होता है कि लगभग इस एज में आके वो फ्री हो जाए।
जी, जी, जी,
तो मैं अपने आप को बहुत फ्री मानता हूँ। कभी भी कहीं भी दोस्तों के साथ घूमने का प्रोग्राम बना लेता हूँ, कहीं भी बाइक के साथ घूमने का प्रोग्राम बना लेता हूँ। और मैं चाहता हूँ जो बच्चे यहाँ अभी जितने बैठे हैं और जितने जा चुके हैं, जब तक इन जो अपने प्रोग्राम सुनेंगे, अगर किसी भी बच्चे का फैमिली बिजनेस है तो उसको जॉब में ट्राई नहीं करना चाहिए, उसी बिजनेस को आगे बढ़ाना चाहिए, क्योंकि उनके पेरेंट्स ने, उनके भाई ने, चाचा ने उस बिजनेस में कई साल अपने झोंके और फिर बच्चा थोड़ा पढ़ा लिखा बना और विदेश भाग गया या कहीं दूसरे शहर में चला गया, तो उस बिजनेस का फिर अंत होना है।
जी, जी, जी बिल्कुल। हम्म। जी।
अगर उस बिजनेस में बच्चे ने आके अपना पार्ट अदा कर दिया तो शायद उस बिजनेस को वो दस गुना ऊपर ले जाएगा, ऐसा मेरा मानना है।
बिल्कुल, और ये या बिल्कुल आप सही कह रहे हैं और आगे बढ़ाने के लिए लेगेसी को मेंटेन करने के लिए जरूरी भी है। मुकेश जी, सोलर पैनल से जुड़ा हुआ जो प्रोजेक्ट है, जैसे रेजिडेंशियल फ्लैट्स या फिर जो आप मकान देते हैं, उसमें सोलर पैनल का आप इस्तेमाल कर रहे हो और ऐसा करने वाले मुझे लगता है कि देश के शायद पहले आप व्यवसायी होंगे।
जी, अभी मैंने आपको बताया कि मेरा बेटा बिजनेस में इन्वॉल्व हो गया है। ये उसी की प्लानिंग थी कि डैडी अब अपन जो भी घर बनाएंगे हर घर की छत पर अपन सोलर लगा के देंगे।
हम्म।
मुझे उसका ये आइडिया बहुत अच्छा लगा। आजकल क्या है, बिजली का बिल, बिजली का जो टैरिफ है बहुत ज़्यादा है और सोलर पैनल कोई बहुत ज़्यादा महंगा नहीं लगता है।
जी।
सरकार की योजनाएं भी चल रही हैं सोलर पैनल की। तो अभी हमने जितने भी नए हमारे घर बन रहे हैं और हम बनाने जा रहे हैं, सब में सोलर पैनल लगा के दे रहे हैं।
चलिए, ये, ये मुझे लगता है कि भारत को विकसित भारत में तब्दील करने में ये भी बहुत बड़ी योजना थी जो प्रधानमंत्री द्वारा लॉन्च की गई।
विकसित भारत के बारे में मैं दो लाइन और कहना चाहूँगा। मैं ये चाहता हूँ कि दो हज़ार सैंतालीस में सौ वर्ष पूरे होंगे और इन सौ वर्षों में शायद हम लोग रहें या ना रहें, पर लेकिन आगे आने वाली जो पीढ़ी है, मैं उससे यह उम्मीद करना चाहता हूं कि वो भ्रष्टाचार मुक्त पीढ़ी आए।
बिल्कुल बिल्कुल। शिवाजी, आपसे अगला सवाल है मेरा। आपने जवान और किसान को एक व्यवसायिक तौर पर जोड़ा है, ये करने की प्रेरणा कैसे मिली आपको?
इसके पीछे एक रीज़न है, क्योंकि ये जवान और किसान, आज जवान के बारे में देखा जाए तो जवान एक यंग उम्र के अंदर फौज में ज्वाइन कर लेता है और उसका जो पड़ाव पैंतालीस पचास का जब आ जाता है, एक्चुअली उसको उस वक्त पैसे की ज़रूरत होती है। उस समय वो रिटायरमेंट होने के बाद जब पैसे की एक्चुअल में जरूरत है उस टाइम भी रिटायरमेंट हो जाता है, सैलरी आधी हो जाती है, बाहर नौकरी ढूंढ रहा है तो कंपटीशन बहुत है, नौकरी मिल नहीं पाती है। तो बहुत सारे जो जवान है वो अभी तनाव में जा रहे हैं क्योंकि उनके हाथ में कोई काम है नहीं। रही बात किसान की, किसान जीवन भर मेहनत कर लेता है और मेहनत करने के बाद भी उसके हाथ में कुछ नहीं लगता, वो फांसी पे लटक कर मर जाता है। ताकि इस देश के अंदर ये दो लोग दिन रात लगे हैं।
जी।
हमने ये निर्णय लिया है कि ये, और दोनों के पास मेहनत करने का जज्बा, ईमानदारी, ऑनेस्टी सब कुछ होते हुए भी नाराज है। तो हमने निर्णय ले लिया कि इन दोनों को एक साथ जोड़ के किसान भाइयों के लिए अच्छा खेती कैसे करना है वो सिखाए। उन्होंने जो खेती के अंदर जो माल उगाया उसको हम प्रोसेस करें, और प्रोसेस करने के बाद कोऑपरेटिव के माध्यम से सहकार से समृद्धि के तत्व पे यूरोप तक एक्सपोर्ट करे। ये इंप्लीमेंट हमने मालेगांव के अंदर अपने खेती में किया है और वहां का अनाज यूरोप तक हमने एक्सपोर्ट किया है।
क्या बात।
ये जो शुरुआत हुई है इसका रोल मॉडल कर्नाटका स्टेट के अंदर पैंतीस हजार फार्मर जो अपना काजू बगान वाले हैं उनके लिए ये पहला कर्नाटक स्टेट के अंदर बेलगांव कल्लीहोल यहाँ पे कोऑपरेटिव 25 से 30 ton per day processing plant contribution के शेयर्स के माध्यम से खड़ा करके और वहां के फार्मर का हमने एक उचित दाम देके परचेज करवा के वहां पे जो माल प्रोसेस किया वो आज पूरे देश में सप्लाई कर रहे हैं। तो फार्मर ही उगा रहा है और फार्मर ही माल प्रोसेस करके फार्मर ही बेच रहा है कि बीच वाला सप्लाई चेन हमने बंद कर दिया है।
हम्म। हम्म। बंद कर दिया। जी।
ऐसा कार्य हुआ तभी फार्मर को एक अच्छा दाम मिलेगा और ये दोनों कार्य निवृत्त जवान और किसान ने मिलकर कार्य चालू किया है।
जी।
इसके माध्यम से नव युवाओं के लिए भी एक अच्छा बिजनेसमैन बनने का प्रावधान मिला है, जो सप्लाई चेन के अंदर वेल एजुकेटेड लड़का लोग कार्य कर रहे हैं आज।
क्या बात है। और मुझे लगता है कि ये भी देश को आगे बढ़ाने के लिए, क्योंकि किसानों पे ही हमारा पूरा बेस्ड रहा है, हम पूरे तरीके से बेस्ड रहे हैं। पवन जी, Real Estate में जब भी कोई मकान खरीदे तो किन बातों का ध्यान रखना चाहिए?
सबसे पहले तो लीगलिटी का पूरा ध्यान देना चाहिए और आजकल तो रेरा आ गया है तो घर लेने में आसानी बहुत आसान हो गया है कि कहीं पर भी फ्रॉड होने की संभावना खत्म हो गई। लेकिन फिर भी आप जिससे प्रोजेक्ट ले रहे हो वो रेरा अप्रूव्ड है कि नहीं, जो प्रोजेक्ट आप ले रहे हो वो रेरा अप्रूव्ड है कि नहीं, और जिस कंपनी से आप ले रहे हो वो रेरा अप्रूव्ड है कि नहीं, ये तीनों बातों का आपको ध्यान रखना जरूरी है।
जी।
कहीं पर भी देखेंगे आप Real Estate कंपनी में तो या तो व्यक्ति रेरा अप्रूव्ड मिलेगा तो प्रोजेक्ट नहीं मिलेगा, प्रोजेक्ट होगा तो कंपनी नहीं मिलेगी। देवांश धरा प्राइवेट लिमिटेड तीनों जगह पे बेस्ट है।
बेस्ट है। जी।
मतलब 2017 में जब रेरा आया था तभी से मैंने रेरा नंबर अपना ले रखा है। इसके बाद मैंने मेरी कंपनी भी रेरा से रजिस्टर्ड करवाई है और जो भी प्रोजेक्ट की मैं मार्केटिंग करता हूँ वो टोटल फुल्ली रेरा अप्रूव्ड होती है।
तो फिर क्या कह सकते हैं कि आपकी कंपनी दूसरों की कंपनी के मुकाबले इस तरीके से अलग काम करती है? अगर मैं आपसे पूछूं कैसे अलग है?
आ, इसमें मेरा जो सम्मान है वो मेरे ग्राहक हैं जिन्होंने आज मुझे उपलब्धि तक पहुंचाया है।
जी।
मेरे इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने जिनको मैंने कम मार्जिन पे ज़्यादा प्रॉफिट दिया है। अधिकतर मार्केटिंग कंपनियां क्या करती हैं कि प्रॉफिट अपने पास रखती हैं और कस्टमर को कम प्रॉफिट देती है। जैसे कि मान लीजिए कि उन्होंने एक लोन लिया, कुछ प्रॉपर्टी तीस लाख रुपए की ली और वो प्रॉपर्टी कीमत मार्केट वैल्यू में हो गई पैंतालीस लाख के लगभग। अधिकतर क्या होता है कि ग्राहक को मिसगाइड किया जाता है कि उस प्रॉपर्टी की कीमत अभी बत्तीस लाख या तैंतीस लाख के आसपास हुई है। पैसा लगा कस्टमर का, लोन की किस्त भरी कस्टमर ने और फायदा उठाती है मार्केटिंग कंपनियां।
जी।
सात से आठ आठ लाख रुपए का बीच में मार्जिन रखती हैं। पैसा लगा किसी एक इन्वेस्टर के, गरीब व्यक्ति का कि मेरा पैसा बढ़ जाएगा तो मैं अपने बच्चों को अच्छी स्टडी दूंगा, बच्चे की शादी कर लूँगा या मेरे बच्चे का फ्यूचर हो जाएगा।
जी।
लेकिन वो पूरा पेमेंट जब मार्केटिंग जिसने कुछ भी नहीं करा, सिर्फ आपको एक प्लॉट दिखाया, आपने उसको प्लॉट दिया, कुछ सालों के लिए उसने इन्वेस्टमेंट करा, बाद में उसको बेचने की जरूरत पड़ी तो बोले अभी कॉलोनी का रेट तो सिर्फ चार से पाँच सौ रुपये बढ़ा है, जबकि उस वक्त उस कॉलोनी का रेट कम से कम एक हज़ार से पंद्रह सौ रुपये बढ़ा होता है और वो बीच का जो मार्जिन मनी होता है वो ब्रोकरेज करके अन्य कंपनी ले लेती हैं।
निकलता है। हम्म।
तो ये एक हम इस पे काम नहीं करते, हम काम करते हैं सौ से डेढ़ सौ रुपये पे हमारे मार्जिन पर। ये हमारी कंपनी पॉलिसी रही है।
अच्छा, और मुझे और और इसीलिए शायद आपकी कंपनी इतना बेहतर काम भी कर रही है।
जी।
मुकेश जी, दो हज़ार सैंतालीस तक आपका विजन क्या है? क्योंकि आपने बताया कि पाँच हज़ार घर आपने डिलीवर किए अब तक, आपके जो सुपुत्र हैं उन्होंने भी इस व्यवसाय में कदम रखा है, तो अगर मैं पूछूं ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक क्या आपका लक्ष्य है?
जी जी। लगभग अभी पाँच हज़ार बंगले हम लोग बना चुके हैं, फ्लैट्स, प्लॉट्स, बंगले। लगभग अभी दो हज़ार सैंतालीस तक इसी तरह निरंतर हम बनाते रहेंगे। और आजकल जो भी घर खरीदता है वह लग्जरियस चाहता है। कोरोना के बाद अब पहले एक आम घर बनता था, लोग 20-25 लाख का घर खरीदते थे, अब वो सब चीज़ें ख़त्म हो गई हैं। हमारे देवांश जी बैठे हैं, काफ़ी बड़े इंदौर में Real Estate की मार्केटिंग का काम देखते हैं, इन्हें पता है अब क्या है, बच्चे अपने सब पढ़ लिख के बड़े हो गए हैं, सबके हाई पैकेज हो गए हैं, अब लोगों को लग्जरियस घर चाहिए। हम लोग पहले two B H K, three B H K बंगले बनाते थे तो खाली फ्लैट बेचते थे, अब हम विथ इंटीरियर बेचते हैं, जो एक नज़र में कस्टमर को पसंद आ जाता है। पूरा कंप्लीट हाउस, आपको सिर्फ अपने कपड़े लेके आना है, बाकी गैस का चूल्हा तक भी और तवा तक भी हम लोग लाके देते हैं।
क्या बात है, यानी पूरी तैयारी है।
तो लोगों की सोच बदल गई है।
हाँ हाँ।
दो हज़ार सैंतालीस तक हमारे बच्चों की सबकी सोच इसी तरह बदलती रहेगी, बदलेगी। और मैं उन लोगों को यह मैसेज देना चाहूँगा आज की नई युवा पीढ़ी को कि जो मेहनत करेगा और ईमानदारी के साथ करेगा उसको दुनिया की कोई भी ताकत आगे बढ़ने से रोक नहीं सकती है।
बिल्कुल,
लोग आजकल शॉर्ट टर्म मतलब रील बनाना, अपने आप को इंस्टाग्राम पे पेश करना, शॉर्ट टर्म अपना रहे हैं पैसा कमाने के लिए। शॉर्ट टर्म मतलब बहुत ज्यादा दिन तक शॉर्टकट इतना मतलब अपना रहे हैं कि जल्दी पैसे वाले बन जाएं, वो कभी नहीं बन पाएंगे।
शॉर्टकट यानी नहीं अपनाना चाहिए। हम्म, जी। आ, एक आखिरी सवाल है आपसे और फिर मैं आपके पास आऊंगी शिवाजी। आ, आपने अपने आपका फ्यूचर किस तरीके से आगे बढ़ रहा है, आपकी फैमिली बढ़ रही है, आपने बताया कि आपके जो बेटे हैं वो भी काम कर रहे हैं, तो जाहिर है वो भी एक अलग विजन के साथ काम करेंगे, तो आगे उनकी क्या तैयारी है इसको और डेवलप करने में?
जी। मेरे दो बेटे हैं, एक बेटी है। बेटी दिल्ली में रहती है, यूपीएससी की तैयारी कर रही है। एक बेटा मेरा केयूष जैन है, उसका यूट्यूब पे चैनल है, बॉलीवुड में वो सिंगर है। और एक बेटा सचिन जो मेरे साथ मेरे बिजनेस में मेरा हाथ बढ़ाता है। बाकी मेरे कुछ दोस्त हैं जो हम लोग साथ में मिलकर व्यापार भी करते हैं और एंजॉय भी करते हैं।
जी।
बाकी मेरा सबसे यही कहना है कि फैमिली बिजनेस को आगे बढ़ाया जाए।
आज की युवा पीढ़ी जितनी भी है जो नौकरी के पीछे भाग रही है, अगर वो अपने घर के बिजनेस के पीछे भागेगी तो बहुत तरक्की भी करेगी और बहुत सुकून और शांति भी रहेगी उसको।
जी बिल्कुल,
और जो व्यक्ति महिलाओं का सम्मान करेगा, महिलाओं की इज्जत करेगा, वही आगे बढ़ेगा, ये मेरा मानना है।
क्या बात है। और इसी सोच के साथ भारत भी आगे बढ़ रहा है। शिवाजी, एक हजार गिर गाय और गौ पालन का ये जो आपका पूरा कॉन्सेप्ट है, इसके पीछे उद्देश्य क्या है? हालांकि इस पर आपने चर्चा भी किया, और युवाओं के लिए ये रोड मैप अपनाना कितना आसान हो सकता है, इसको लेकर के आप क्या कहना चाहेंगे?
मैम, मैं तो निवृत्त जवान जितने भी संस्था के साथ में जुड़े सभी को तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा, क्योंकि ये जो डेढ़ हजार गिर गाय है, इसकी सेवा करने का मतलब आप समझिए कि हम कितना आशीर्वाद पा रहे हैं कि ये इस देश के अंदर गाय को गौ माता का दर्जा दिया है, फिर भी हत्याएं हो रही है।
बिल्कुल
आज India की गिर गाय ब्राजील ने अडॉप्ट करवा के ब्राजील में इतने बड़े बड़े स्तर पे वो गिर गाय का इस्तेमाल उसका इकोनॉमिकल ग्रोथ के लिए कर रहे हैं, और इस India की जो गौ माता है वो लुप्त होती जा रही है। मगर हमने निर्णय ले लिया कि ये जो एक गौ माता है, इसकी सेवा करने से क्या-क्या बेनिफिट्स होगा। पहली बात तो जो आज हम विष खा रहे हैं, जो अनाज के माध्यम से रासायनिक खेती करने की वजह से फल है, फ्रूट्स है, अनाज है, पूरा विष से भरा हुआ है, वो एक तो गिर गाय का गोबर के माध्यम से जो हम खाद बना रहे हैं वो खेती के अंदर हम इस्तेमाल करते हैं, तो खेती का कार्बन की मात्रा बढ़ेगी, विष कम हो जाएगा और एक अच्छा अनाज मिलेगा, सबसे बड़ी बात। दूसरी बात, गिर गाय का जो गोबर है उस गोबर के माध्यम से खाली वो खेती नहीं किया जाती। हम आज गोबर के माध्यम से पंचगव्य अगरबत्ती बनाया, वो भी नेचुरल तरीके से बनाया। गोबर के माध्यम से इको फ्रेंडली नेचुरल पेंट बनाया। पहले घर में गोबर की लिपाई होती थी, गोबर से हम सब कुछ लिपाई पुताई करते थे, तो आज वो गोबर के माध्यम से इको फ्रेंडली पेंट बनाया ताकि हम दोबारा उसी तरफ से जा रहे हैं।
जी जी।
और ये कौन, ये जवान कर रहे हैं, क्योंकि जवान बहुत दयालु होते हैं, उनका हार्ट बिल्कुल दिल बहुत कोमल होता है, क्योंकि हर बार वो परिवार से दूर रहते हैं। तो हमने निर्णय ले लिया है कि ये जो गिर गाय डेढ़ हजार है, हम वहां पे दस लाख गिर गाय का उत्पत्ति वहां से करें और फार्मर लोगों के लिए दोबारा गिर गाय का सप्लाई करें, ताकि हर घर में गौ माता हो, गौ माता की सेवा हो और गौ माता की सेवा के माध्यम से हम खेती भी करें, अच्छा दूध मिले और बहुत सारा हम अपना जीवन का परिवर्तन गौ माता के माध्यम से कर सकते हैं।
जी।
जवान के लिए अपने जो नवयुवा है हम इनको संदेश देना चाहेंगे कि ये जो मालेगांव अजंग वडेल पे पाँच सौ अट्ठाईस एकड़ खेती के अंदर ही हमने ये जो परिवर्तन किया है, हम धन्यवाद देना चाहेंगे इस देश के पंतप्रधान माननीय नरेंद्र मोदी जी को कि उन्होंने 28 मई 2023 को मन की बात इस 101वें एपिसोड में जो बहुत गहराई से बातें बोली है, जवान के लिए बहुत गर्व की बात है कि हम जो कार्य कर रहे हैं उसकी दखल इस देश के पंतप्रधान जी ने ली हुई है।
जी।
तो हम जवान नवयुवाओं को संदेश देना चाहेंगे कि आप नौकरी के पीछे मत दौड़िए, आप एजुकेटेड जरूर बनिए, मगर आप इंटरप्रीनियर बनिए, बिजनेसमैन बनिए, उद्योजक बनिए। अकेला बंदा नौकरी करेगा तो परिवार को चलाएगा, एक बिजनेसमैन बनेगा तो पूरे उस डिस्ट्रिक्ट को लेके चलेगा, तहसील में लेके चलेगा, गांव को सुधारेगा।
बिल्कुल। जी।
ये काम जवान लोगों ने नौकरी करने के बाद कार्य चालू किया हुआ है
जी। तो ये ये कहीं ना कहीं देश को आगे भी बढ़ाएगा, क्योंकि एंटरप्रेन्योरशिप से भारत का नाम विदेशों तक पहुंच रहा है।
और ये पूरा जवान कार्य कर रहा है। तो सच में एक बार देश की सेवा की और दोबारा भू माता की सेवा करने का जो संधि अवसर मिला है, और हमारे साथ में बहुत सारी माताएं बहनें जुड़े, कम से कम पैंतीस हजार माताएं बहनें जुड़ी है, उन्होंने इस संस्था को आगे बढ़ा रही है, तो ये बहुत बड़ी बात है।
ये बड़ा बात। जी।
तो मैं सभी को बहुत तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूंगा, महाराष्ट्र और कर्नाटक।
बहुत बड़ी बात है। मुझे लगता है तालियां होनी चाहिए इसमें। पवन जी, अब आपसे मेरा सवाल ये कि हमारे मन से ग्राहकों को और इन्वेस्टर्स को आप क्या संदेश देना चाहते हैं?
मैं सबसे पहले तो शिखा जी आपको भी धन्यवाद दूंगा और इस मंच को भी धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने हमें एक शॉर्ट टाइम में यहाँ पर इनवाइट किया। इसमें अतुल जी का बहुत बड़ा सहयोग रहा है। तो हम हमारे इस, इस मंच से हम एक ही संदेश देना चाहेंगे कि इंदौर इस वक्त Real Estate में बहुत ज़्यादा ग्रोथ कर रहा है। अभी हॉटस्पॉट बना हुआ है पूरे India का भी और वर्ल्ड का भी इस वक्त। तो जितने भी मेरे निवेशक हैं उनसे मेरा निवेदन है कि आप देवांश धरा प्राइवेट लिमिटेड के पास आइए। हम आपकी घर की समस्या, प्लॉट की समस्या, आपके इन्वेस्टमेंट की समस्या को हम अपने ऊपर लेंगे और आपको एक अच्छा घर बना के देंगे। अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया है तो हम आपका इन्वेस्टमेंट को अच्छा खासा ग्रोथ देंगे और साथ में आप हम पर पूरी तरह विश्वास कर सकते हैं, क्योंकि आपका घर हमारी जवाबदारी।
क्या बात है, तालियों के साथ आप बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी को और बहुत बहुत शुक्रिया इस मंच पर विराजमान होने के लिए। Thank you.